तो गैस मैं बना रही हूँ मोदक और मोदक बनाने के लिए मैंने चावल का आटा लिया है और इस तरीके से चावल का आटा ले लेंगे और गुड़ को मेल्ट कर देंगे और खौलते पानी में चावल के आटे को डाल देंगे और इसमें डालेंगे घी और इस आटे को अच्छे से गूँध लेंगे। हथेली में कटोरी टाइप की इस तरीके से बनाकर और इसमें अंदर जो पेस्ट बनाया है वो अंदर भर के इस तरीके से मोदक बनाकर इसको बफा लेंगे। भगोने में पानी रखेंगे, पानी में खौल आ गई है और उसमें खौल आने के बाद मोदक एक एक करके रख देंगे और चावल के आटे के मोदक इस तरीके से बनकर तैयार हो गए हैं। तो गैस आप देख सकते हैं कि मैंने फटाफट चावल के मोदक बनाकर तैयार कर दिए हैं और पप्पा को खिला दिए। तो इस तरीके से आप गैस देख सकते हैं कि इसमें जब गुड़ डालेंगे कढ़ाई में तो गुड़ में पानी नहीं डालना है, बिल्कुल बहुत ही ज़रा सा पानी डालना है और आटे को अच्छे से मेल्ट कर लेना है इस तरीके से। जब इसमें थोड़ा सा घी डालेंगे और खौलते पानी में डाल देना, फिर गैस को ऑफ़ कर देना। इस तरीके से चावल के आटे को बफा लेना है और इस तरीके से मोदक बनाने के बाद बफा लेना है। तो लीजिए बनकर तैयार हो गया। अब मैं बना रही हूँ गैस खोया के मोदक। खोया के मोदक बनाने के लिए गैस मैंने लिया है तीन सौ ग्राम समथिंग खोया और खोया को गैस को ऑन करेंगे और इस पर रखेंगे कढ़ाई और इसमें डाल देंगे खोया और खोया को थोड़ा सा गीला करेंगे। अपने आप ही ऑलरेडी गीला हो जाता है। अगर वैसे तो वैसे बहुत ही ज़्यादा टाइट है खोया की ऑलरेडी मैंने मंगाया है और मंगाने के बाद इसको फ्रिज में रख दिया था और ये बहुत ही ज़्यादा फ्रिज में टाइट हो गया। अब इसको कढ़ाई में गर्म करेंगे और गैस को लो फ्लेम पर कर देंगे। खोया को गुलाबी फ्राई कर लेंगे ताकि खोया कच्चा ना रहे और आपके मोदक बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बनने वाले हैं गाइज़। तो इस तरीके से गाइज़ बापा के लिए मोदक बनाकर तैयार करेंगे और इस तरीके से आप खोया को गुलाबी गुलाबी कर लेंगे। तो लीजिए गुलाबी हो गया है, खोया अच्छे से पक गया है। गैस को लो फ्लेम पर रख दिया था। अब आप देख सकते हैं खोया अच्छी क्वालिटी का है या ख़राब है तो आप ही बता सकते हैं। तो इसमें तो घी आ रहा है, अगर घी खोया में घी अगर आता है तो इसमें जमा होता है घी ऑलरेडी, तो इस तरीके से आप अच्छा खोया होता है। अगर घी नहीं होता है तो खोया की क्वालिटी अच्छी नहीं होती है। तो मैंने आपको दिखाया है समथिंग दो तीन चम्मच इसमें घी है। तो घी को मैंने निकाला नहीं है, इसी में रहने देना है। अब इसको ठंडा कर लेंगे। अब मैं बनाऊंगी मोदक के लिए मैं लूँगी मैदा। मैदा मैंने लिया है आधा किलो। आधा किलो मैदा में तीन सौ ग्राम खोया लिया है और खोया को मैंने अच्छे से ठंडा करने रख दिया है। अब मैदा को गूँध लेंगे। मैदा को गूँधने के लिए गैस तो इसमें थोड़ा सा कटोरी में निकाल लेंगे मैदा, जो कि मोदक के चारों तरफ जैसे गुजिया बनाते हैं तो गीला कर लेंगे और इसको एक चम्मच मैदा जो है हल्की सी गीली कर लेनी है। तो इससे फुरेरी बनाकर, फुरेरी गैस मैं इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ, उंगली से ही लगा लूँगी। तो इस तरीके से इसको घोल बनाकर, पतला घोल बनाकर एक किनारे रख देंगे। तो लीजिए इस तरीके से मैंने डालूँगी इसमें घी। तो गैस इसको घी जो है आधी कटोरी से ज़्यादा ही डालना है, थोड़ा सा आधी कटोरी, पूरी कटोरी भर के नहीं डालना है, बहुत ज़्यादा मोहन हो जाएगा। तो मोहन के लिए इसमें क्वांटिटी परफेक्ट रखनी है। तो एक कटोरी लेनी है और उसमें पौन कटोरी मोन डाल देना है घी। तो घी को ही गाइस मोहन बोलते हैं। तो इस तरीके से उसको गूंद लेंगे। जैसे आप नमक पारे की मैदा का डो तैयार करते हैं, इसी तरीके से इसका परफेक्टली डो तैयार कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको अच्छे से तैयार करना है। तो लीजिए मैंने इसको थोड़ा सा टाइट रखा है और गीला नहीं करना है, क्योंकि इसमें पत्थर लगाकर तो बेलना नहीं है, ऑलरेडी ऐसा ही बेलना है। तो लीजिए डो बनकर तैयार हो गया है, इसके ऊपर लगा देंगे घी और पंद्रह मिनट बाद इसको फिर से दोबारा से गूनेंगे। तो लीजिए इसको भी अलग हटा कर रख देते हैं। तो इसमें डाल देंगे थोड़ी सी सूखी मैदा। ऑलरेडी सूखी मैदा इसलिए मैं डाल रही हूँ, मान लो ये जो डो तैयार किया है अगर थोड़ा सा टाइट हो या गीला हो, जैसा आपको, अगर आपको लगाना हो तो लगा सकते हैं बर्तन। तो मैंने लिया है अब चीनी और चीनी और इलायची मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे। तो चाहे तो आप बाज़ार वाली बूरा भी ले सकते हैं। तो खोया गाइस ठंडा हो गया है, मैंने थाली में कर लिया है कढ़ाई से। अब इसको ठंडा करने के बाद जितना खोया है उसकी, उससे थोड़ा सा कम ही चीनी डालनी है, क्योंकि मीठा ज़्यादा हो जाएगा और खोया बिल्कुल ठंडा हो जाए तभी आप पिसी हुई चीनी डालिएगा, नहीं तो आपकी चीनी मेल्ट हो जाएगी और खोया गीला हो जाएगा। और इस तरीके से अब इसमें डाल देंगे थोड़ी सी इलायची पाउडर। इलायची पाउडर से गाइस खुशबू बहुत ही ज़्यादा अच्छी आती है। तो इसमें इलायची पाउडर डालने के बाद इसमें आप चाहें तो मखाने, चिरौंजी, किशमिश जो भी अवेलेबल हो आपके पास मेवा, तो वो आप इसमें डाल सकते हैं। तो मैं तो इसमें गाइस इसमें चिरौंजी डाल रही हूँ और किशमिश नहीं डाल रही हूँ, क्योंकि किशमिश से मोदक ख़राब जल्दी हो जाते हैं। ना ही मैं इसमें गरी का बुरादा डाल रही हूँ और ना ही इसमें वो काजू बादाम। बस इसी तरीके से आप साधारण तरीके से बना सकते हैं, कोई भी ज़्यादा सामान भी नहीं लगेगा, आपका मोदक अच्छे से बन के तैयार हो जाएंगे। मोदक का सांचा आता है, उससे भी आप बना सकते हैं। तो मैं अगर आपके पास सांचा नहीं है मोदक बनाने के लिए, तो मेरा गाइस मोदक बनाने वाला सांचा जो है मिल नहीं रहा था, तो इसलिए मैं ऐसे ही मोदक बना रही हूँ। पहले क्या करेंगे, अगर आपके पास नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आप मेरी वीडियो देखिएगा। और अगर मोदक का सांचा है तो ठीक है, नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं। इस तरीके से लोई तोड़ लेंगे। लोई बिल्कुल परफेक्ट तोड़नी है, जैसे नींबू का आकार से थोड़ी सी छोटी। तो इस तरीके से इसको बेल लेंगे और अब आप देख सकते हैं कि मैंने लोई बना बना के रख ली है। तो इसको इस तरीके से जब बेलेंगे तो इसमें परथन नहीं लगाना है, अगर लगाना चाहें तो लगा सकते हैं, घी ख़राब हो जाता है गाइस, तो फिर अच्छा नहीं लगता है। तो मैंने ले ली है कटोरी, छोटी सी कटोरी, उसी साइज़ के सारे मोदक बनाकर तैयार करूँगी। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल गोल, बिल्कुल परफेक्ट बन गई है, गोल गोल। और कटोरी से इसको काट लिया है। जो गीला मैंने मैदा जो है किया था तो उसको उंगली से लगा लेंगे गैस, रुई की फुरारी से नहीं लगानी, क्योंकि इसमें रुई के जम्स लग जाते हैं, इसलिए सफाई की बहुत ही ज़्यादा विशेष ध्यान देना है गैस, हाथ से ही करिएगा काम। तो अब आधा चम्मच इसमें समथिंग mava भर देंगे, तो मैंने मखाना भी डाल दिया है इसमें।
तो इस तरीके से इसको मोदक बनाने के लिए इसकी जो है छः परत की लेयर बनाएँगे इस तरीके से। तो ये कटोरी टाइप का मैंने बना लिया है, इस तरीके से कटोरी हो गई। तो किनारे से इस तरीके से उठाते रहेंगे और जब उठाएँगे एक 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 लेयर उठाएँगे और इस तरीके से लीजिए लहर वाली मोदक बनकर तैयार हो गई है। तो इस तरीके से आप बना सकते हैं। तो इसमें छः प्लेटें डालनी है बराबर बराबर और इस तरीके से मोदक आप बना सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मोदक कितने बढ़िया बनकर तैयार हो गए हैं गाइज़। तो गाइज़ आप मेरी वीडियो कौन सी जगह से देख रहे हैं, कौन से शहर से देख रहे हैं, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और नए हैं मेरे चैनल को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा गाइस, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर कीजिएगा ताकि मेरे चैनल अच्छा ग्रो होए और मेरे भी लोग पब्लिक मुझको भी पहचाने कि मैं भी एक यूट्यूबर हूँ और आप ही लोगों की सहायता से मैं यूट्यूबर यहाँ तक पहुँची हूँ। और गाइस इस तरीके से मैं बना रही हूँ, आपको मोदक बना कर दिखा रही हूँ। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स को सबको शेयर ज़रूर कीजिएगा। और इस तरीके से गाइस आप बना सकते हैं परफेक्टली मोदक। जो मैंने चावल के मोदक अभी बनाए के दिखाए थे आपको, तो इस तरीके से चावल के मोदक भी अब नेक्स्ट वीडियो में भी आप जाकर देख सकते हैं कि चावल के मोदक किस तरीके से बना। अभी जो वीडियो मैंने आपको दिखाई थी बहुत ही ज़्यादा स्पीड थी तो नहीं समझ में आ रही, तो मैंने वीडियो भी मैं डालती हूँ, दो तीन वीडियो तो डाल ही देती हूँ एक वीडियो की, तो इसलिए आपको भी पसंद में आएगी तो और समझ में भी आ जाएगी। तो इस तरीके से मैं दूसरा भी मोदक बनाकर दिखा रही हूँ। तो इस तरीके से छः प्लेट बना लेंगे इस तरीके से, जैसे एक प्लेट बनाते हैं, जैसे सिलाई करते हैं तो इस तरीके से उसको प्लेट बोलते हैं। तो इस तरीके से प्लेट बना ली थी को इस तरीके से करने के बाद इसको एक एक लेयर को इस तरीके से उठाकर इस तरीके से गोल मोदक कर लेंगे। अब आप देख सकते हैं कितना सुंदर बन के तैयार हुआ है मोदक। तो गैस इससे क्या रहता है कि Maida जो है ऊपर मोटी भी नहीं रहेगी और खाने में भी आपको बहुत ही अच्छे लगेंगे और Ganpati Bappa को सबसे ज़्यादा ही पसंद आएँगे। तो इस तरीके से गाइस आप मोदक बना सकते हैं। तो लीजिए सारे मोदक मैं बनाकर तैयार कर लेती हूँ और जितने भी आप मोदक बनाइए तो उसको ढक कर रख लीजिए। इस तरीके से मैंने सारे मोदक बनाकर तैयार कर लिए थे। एक चादर से ढक के रखे थे ताकि इसमें पट ना लगे, हवा ना लगे, ठंडी ना लगे, नहीं तो चटक जाएँगे। गैस को ऑन करेंगे और रखेंगे कढ़ाई और इसमें डालेंगे ऑयल। ऑयल को गर्म करेंगे। गर्म करने के बाद इसकी आँच का टेम्परेचर बिल्कुल परफेक्ट रखना है, ना ज़्यादा गर्म करना है ना ज़्यादा धीमा करना है। जब अच्छे से खूब गर्म हो जाएगा तभी इसमें आप एक एक करके सारे मोदक डाल दीजिएगा। जितने आपके इस कढ़ाई में आए उतने ही डालिएगा, सारे नहीं डालिएगा क्योंकि सारे तो आ नहीं पाएंगे, दो तीन बार में बना पाएंगे। तो इस तरीके से जितने इसमें आ जाए तो उतने ही डालिएगा। तो इस तरीके से गाइस आप देख सकते हैं कि मैं मोदक इसमें मैंने डाल दिए हैं। गैस को हाई फ्लेम पर किया है, फिर लो फ्लेम पर कर देंगे। इस तरीके से क्वांटिटी बिल्कुल परफेक्ट रखनी है। तो इस तरीके से गैस आप बना सकते हैं मोदक। तो लीजिएगा एक मोदक मेरे सिक के तैयार हो गए हैं। सारे मोदक मैंने थोड़े थोड़े करके डाल दिए हैं।
गैस को हाई फ्लेम पर रखेंगे और इसको एक एक करके धीरे जब नीचे से जब सिक जाएगा तो भी इसको पलटना है, पहले नहीं पलटना है, धीरे धीरे करके पलटना। तो इस तरीके से सारे मोदक को इसकी दूसरी तरफ़ से पलट देंगे। पलट देंगे और पलटने के बाद पलटने के बाद अब आप देख सकते हैं कि मेरे मोदक जो हैं सिक कर तैयार हो गए हैं। और इस तरीके से गाइस आप मोदक बना सकते हैं, मावा के मोदक। और गाइस आपको मोदक की रेसिपी कैसी लगी? और मोदक को बिल्कुल परफेक्टली दबाना है। अगर आप एक भी मोदक अगर आप सही से दबाएँगे नहीं तो आपके मोदक में जो मावा अंदर भरा हुआ है, खोया, वो बाहर आ जाएगा और आपका घी बिल्कुल बेकार हो जाएगा और सारे मोदक फिर बेकार होने लगते हैं। तो इस तरीके से गैस ये गुलाबी हो चुके हैं और इनको एक एक करके निकाल लेंगे मोदक। इस तरीके से गैस आप मैदा और खोया मावा के मोदक बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो गैस आपको मावा और खोया मैदा के मोदक कैसे लगे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और Ganpati Bappa को भोग लगाइएगा। और इस तरीके से गैस आप बना सकते हैं मोदक और आप Ganpati Bappa को भोग लगाइएगा। और Ganpati Bappa को सच मानिए बहुत ही ज़्यादा अच्छे लगेंगे और Ganpati Bappa बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाएँगे कि हाँ आपने अपने हाथों से इतने सुंदर, इतने प्यारे मोदक बनाकर तैयार किए हैं। तो गैस आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा और इस तरीके से गैस आप बनाइएगा और Ganpati Bappa को खिलाइएगा। चावल के मोदक प्लस मावा और खोया मैदा वाले मोदक। इस तरीके से गैस मोदक बनाएँगे। सो गैस तो बोलिए सब मिलकर जय Ganpati Bappa की जय और भोग लगाएँगे और इसी तरीके से सारे मोदक बना लेंगे। तो मोदक की रेसिपी अच्छी लगी हो तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा कौन सी जगह से देख रहे हैं आप मेरी वीडियो, कौन से शहर से देख रहे हैं। तो इस तरीके से गैस आप मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मैं, मुझे कमेंट पढ़ना बहुत अच्छा लगता है और सच मानिए मैं रिप्लाई भी करती हूँ सारे जितने कमेंट आते हैं। तो मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में। तो Ganpati Bappa की जय। और Ganpati Bappa मोरया अगले बरस तो जल्दी आ। जय Ganpati Bappa की जय। तो गाइस जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा माता तुमरी पार्वती पिता महादेवा। Ganpati Bappa मोरया अगले बरस तो जल्दी आ।